Hello everyone and welcome again to sci co. इस वीडियो में हम उत्तराखंड van daroga एग्जाम 24 जुलाई के फ़र्स्ट शिफ्ट तथा सेकंड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न। देखते हैं पहला प्रश्न है कि ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन ये दोनों हार्मोन किस ग्लैंड से सीक्रेट होते हैं? कौन सा ग्रंथि है जो इन दोनों हार्मोन को सीक्रेट करता है? तो पिट्यूटरी ग्लैंड है जो पीयूष ग्रंथि ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन को सीक्रेट करता है। ऑक्सीटोसिन को ही क्या बोलते हैं? लव हार्मोन बोलते हैं। ओके ओके और जो वैसोप्रेसिन है ये क्या ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है। ऑस्मो रेगुलेशन में जो किडनी में होता है ऑस्मो रेगुलेशन, उसमें कौन हेल्प करता है? वैसोप्रेसिन। ओके नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीराकुंड डैम किस नदी पर है? हीराकुंड डैम देखिए किस नदी पर है? महानदी पे। और ये कहाँ पर है? अगर इसकी लोकेशन पूछा जाए तो ये है उड़ीसा में। और ये सबसे बड़ा बांध है। ओके, सबसे बड़ा बांध कौन है? हीराकुंड डैम। और सबसे ऊंचा कौन है? तो टिहरी डैम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला तैरता हुआ सोलर पार्क, पहला फ्लोटिंग सोलर पार्क कहाँ पर है? तो ये क्वेश्चन शायद तीन बार पूछा गया है, ये तीसरी बार पूछा गया है। ये है हमारा रामागुंडम, जो कि कहाँ पे? तेलंगाना में, रामागुंडम तेलंगाना में। ओके नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अट्टीवेरी बर्ड सेंचुरी, अट्टीवेरी जो बर्ड सेंचुरी ये कहाँ पर है? ये है कर्नाटक में, Attiveri bird sanctuary. Okay next question है कि अचरा कमार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ पर है? अचरा कमार जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। और इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व। देखिए जो एमपी है और जो छत्तीसगढ़ है, इन दोनों के बॉर्डर पे है ये बायोस्फीयर रिजर्व। ओके और इसी का दूसरा नाम क्या है? Amarkantak biosphere reserve. Okay next देखिए कि अंडमान निकोबार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो एवरग्रीन फॉरेस्ट यानी कि सदाबहार वन पाए जाते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में नाभिकीय कार्यक्रम के जनक किनको कहा जाता है? जो न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है उनके जनक किनको कहा जाता है? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को नाभिकीय कार्यक्रम का जनक बोलते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन कि Lens की फोकस दूरी, फोकल लेंथ और क्षमता यानी कि पावर में क्या रिलेशन होता है? तो power is equal to one by F होता है, जहाँ पे एफ क्या होता है? मीटर में, एफ मीटर में होता है। ओके अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वियना कन्वेंशन कब हुआ था? वियना कन्वेंशन कब हुआ था? 1985 में। आपको वियना कन्वेंशन बहुत सारे मिलेंगे, 1961 का, 1988 का, लेकिन जो 1985 वाला हुआ था जो किसके लिए हुआ था? ओजोन प्रोटेक्शन के लिए हुआ था, और यही पूछा गया था शायद एग्जाम में, 1985 वाला। ओके नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि different between AC generator and DC generator. ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और ये मैंने करवाया था आपको, जो एनसीईआरटी वाली वीडियो थी 55 एमसीक्यू वाली वीडियो, उसमें से दो या तीन क्वेश्चन तो ऐसे पूछ लिए गए डायरेक्ट, बिल्कुल ऑप्शन सही, जो ऑप्शन उसमें सेम टू सेम वही ऑप्शन है। ओके तो देखिए ये भी करवाया था मैंने आपको। देखिए मेन डिफरेंस क्या होता है एसी जनरेटर और डीसी जनरेटर में। एसी जनरेटर में क्या होता है? स्प्लिट्स होते हैं, जिनको क्या बोलते हैं? सर्पी वलय बोलते हैं हिंदी में, सर्पी वलय। ओके और जो डीसी जनरेटर है उसमें क्या होता है? कम्यूटेटर्स होते हैं, कम्यूटेटर्स यानी जिसको क्या बोलते हैं? दिक् परिवर्तन बोलते हैं। ओके तो ये डिफरेंस होता है इनमें मेन, ठीक है। तो एसी जनरेटर में क्या होगा? स्प्लिट्स होते हैं, ओके सर्पी वलय, और डीसी जनरेटर में क्या होते हैं? कम्यूटेटर्स होते हैं यानी कि दिक् परिवर्तक होते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धातुओं में किस गुण के कारण उनमें ध्वनि उत्पन्न होती है? तो धातुओं के किस गुण के कारण उनमें ध्वनि उत्पन्न होती है? तो सोनोरस के कारण। वो धातु क्या होती है? मेटल्स क्या होती है? सोनोरस होती है, आवाज़ उत्पन्न करती है। यदि उन पर हम किसी वस्तु से प्रहार करते हैं तो उनमें आवाज़ उत्पन्न होती है। किसके कारण होती है? क्योंकि वो सोनोरस होते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, कोहरे या धुएँ से सबसे कम कौन सा रंग प्रकीर्ण यानी कि स्कैटर होता है? सबसे कम कौन सा होता है? लाल रंग होता है। यही कारण कि जो लाल रंग है उनके चेतावनी बोर्ड बनाए जाते हैं ताकि वो जो धुएं हो या कोहरा हो उनमें भी आसानी से दिख पाए। ओके, तो सबसे कम कौन स्कैटर होगा? लाल रंग होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की रदरफोर्ड ने अपने अल्फा कण परीक्षण में किस धातु के पतली पन्नी का उपयोग किया था? तो किसकी किया था? गोल्ड यानी कि सोने की पन्नी का उपयोग किया था। ओके, क्वेश्चन की कौन सी एपिथेलियल टिश्यू फ्लैट होती है? फ्लैट कौन सी होती है? तो स्क्वायरमस वाली होती है जो फ्लैट होती है। ठीक है, ये आपको बता चुका हूँ मैं। इसकी संरचना कैसी होती है? टाइल के जैसी होती है, जैसे कि फर्श पर टाइल बिछे हुए हैं वैसी संरचना होती है, फ्लैट होते हैं बिल्कुल। तो जो स्क्वायरमस एपिथेलियल होते हैं वो होते हैं फ्लैट होते हैं बिल्कुल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मॉल जी यानी कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू सबसे कम कब होगी? सबसे कम वैल्यू इसकी कब होगी? कि जब ये पृथ्वी की सतह पे होगा, ये पृथ्वी की सतह से ऊपर जाएंगे या पृथ्वी की सतह से नीचे जाएंगे, या जो पृथ्वी का कोर होता है वहाँ पे। तो देखिए कोर पे जीरो होता है और पृथ्वी की सतह से ऊपर जाएंगे तभी भी कम होगा इसका मान, नीचे जाएंगे तभी भी कम होगा मान। ओके, पृथ्वी की सतह है ये सतह, सरफेस, सरफेस से ऊपर जाएंगे तभी भी जी के मान में कमी आएगी और नीचे जाएंगे तभी भी जी का मान कम होगा। ओके, और नीचे जाते जाते कोर आएगा एक पॉइंट, मतलब कि जो पृथ्वी का सेंटर होता है, सेंटर पे जाएंगे जिसे कोर बोलते हैं, वहाँ पे जी की वैल्यू क्या होगी? शून्य होगी। ओके, तो सबसे कम कहाँ पे होगी? कोर पे। क्वेश्चन है कि स्टिग्मा में पॉलन का चिपकना कौन सा इंटरेक्शन है? तो कौन सा इंटरेक्शन है? इसे बोलते हैं पॉलन पिस्टाइल इंटरेक्शन। ठीक है, pollen pistil interaction. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो गोलीय गेंदों जिनका द्रव्यमान समान है के बीच गुरुत्वाकर्षण बल सर्वाधिक कब होगा? यानी दो बॉल हैं जिनका जो मास है वो इक्वल है, तो उनके बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो सबसे ज़्यादा कब होगा? तो देखिए ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? F equal to capital G M into small M, यानी पहले वाले का मास और दूसरे वाले का मास बाय आर स्क्वायर, यानी उन दोनों के बीच की दूरी। अब देखिए जो मास है वो तो बराबर है, ओके, तो इसमें हम चेंज कर नहीं सकते। तो देखिए अगर हम आर को बढ़ाएं, इन दोनों में देखिए हमें अगर फोर्स ज़्यादा चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा? आर को कम करना पड़ेगा, क्योंकि इन दोनों में क्या उल्टा रिलेशन है। तो यदि उन दोनों के बीच की दूरी कम होगी तो उनके बीच में जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो ज़्यादा लगेगा। ठीक, तो इसका आंसर क्या है कि उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल सर्वाधिक कब होगा? जब उनके बीच की दूरी कम होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्मोडायनेमिक्स में टेम्परेचर की यूनिट क्या होती है? तापमान की यूनिट क्या होती है? तो केल्विन होती है थर्मोडायनेमिक्स में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया क्या होता है? राइजोबियम। ओके, और एक क्वेश्चन था कार्बन फिक्सिंग बैक्टीरिया, तो कार्बन फिक्सिंग बैक्टीरिया कौन होता है? साइनोबैक्टीरिया, यानी जिसे ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, वही होता है हमारा carbon fixing bacteria. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में कौन सा राज्य है जहाँ कोई न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं है, जहाँ पर कोई भी न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं है। चार ऑप्शन दे रखे थे, ठीक है, सिक्किम भी था उसमें, तो सिक्किम में कोई भी न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिचमोंड लैंग इफेक्ट किस प्लांट हार्मोन की वजह से होता है, किस प्लांट हार्मोन की वजह से प्लांट में रिचमोंड लैंग इफेक्ट होता है, तो साइटोकाइनिन की वजह से होता है। और साइटोकाइनिन का काम क्या होता है, सेल डिवीजन। ओके, तो इसमें क्या होता है, सेल डिवीजन नहीं हो पाता है, तो इसी की वजह से कौन सी बीमारी होती है, रिचमोंड लैंग इफेक्ट। ओके, ये होता है, मतलब प्लांट इसमें ग्रो नहीं कर पाता, बौना टाइप का हो जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वार्ट्ज का रासायनिक सूत्र क्या है, क्वार्ट्ज का रासायनिक सूत्र क्या होता है, S I O two. Okay, next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टिंचर आयोडीन, टिंचर आयोडीन जो ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा, टिंचर आयोडीन, टिंचर आयोडीन में आ, किसका उपयोग किया जाता है। ओके, तो देखिए टिंचर आयोडीन क्या होता है, दो से लेकर सात परसेंट आयोडीन होता है। ओके, और बाकी इसमें अन्य मिश्रण होता है। और इसमें ऑप्शन दे रखा था, ऑप्शन में बेंजीन था, एथिल अल्कोहल था, मेथिल अल्कोहल था, तो इसका आंसर क्या होगा, एथिल अल्कोहल होता है इसमें दो से। और अगर पूछा जाए कि आयोडीन कितना होता है, तो दो से सात परसेंट इसमें आयोडीन मिलाया जाता है और एथिल अल्कोहल का भी सॉल्यूशन होता है इसमें। और इसका यूज़ क्या होता है, देखिए टिंचर आयोडीन क्या होता है, एक एंटीसेप्टिक होता है tincture iodine. Okay, next question देखिए कि जंगली गधा, ओके, वाइल्ड एस किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, ये कहाँ पाया जाता है, रन ऑफ कच्छ जो कि गुजरात है, यहाँ पाया जाता है। हम सेंचुरी की बात करें, सेंचुरी का नाम क्या है, तो सेंचुरी का नाम भी यही कि इंडियन वाइल्ड एस सेंचुरी, और ये है कहाँ, रन ऑफ कच्छ कहाँ, और जो कहाँ है, गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ललित, अब देखिए कन्फ्यूजन है, ललित था कि ललित था, ठीक है, अगर ललित होगा यानी L A L A T Lalit, किसकी वैरायटी है, तो ये होती है चावल की वैरायटी, राइस की वैरायटी होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एल्काली मेटल जो क्षारीय धातु होते हैं एक अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, क्यों होते हैं, देखिए एल्काली जो मेटल होते हैं क्षारीय धातु होते हैं, यानी जो पहला ग्रुप है उसमें जितने भी मेटल्स हैं वो क्या है, एल्काली मेटल क्षारीय धातु। और ये अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट क्यों है, क्योंकि देखिए इनके बाहरी कक्षा में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। अब ये एक इलेक्ट्रॉन आसानी से दे देते हैं, अब इलेक्ट्रॉन आसानी से दे दे रहे हैं यानी कि ये क्या हो रहे हैं, ऑक्सीडाइज हो रहे हैं। अब आपको पता होगा रिड्यूसिंग एजेंट किनको बोलते हैं, जो खुद तो ऑक्सीडाइज होते हैं लेकिन दूसरे को रिड्यूस करते हैं। तो ये क्या है, खुद तो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं एक इलेक्ट्रॉन देके, लेकिन दूसरे को ये रिड्यूस कर देते हैं, इसलिए ये सबसे अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की what is the symbiotic relation between whale and micro organism barnacles. एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाया जाता है वेल में, तो बताना है कि जो वेल है और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ब्यूनेकल्स था ऑप्शन में कि कुछ और था, इन दोनों के बीच में कौन सा सिम्बायोटिक रिलेशन पाया जाता है, तो इन दोनों के बीच में पाया जाता है कॉमेंसलिज्म। ठीक, कॉमेंसलिज्म पाया जाता है। इसमें क्या होता है, देखिए एक को तो फ़ायदा होता है, एक जीव को फ़ायदा होता है, लेकिन दूसरे को फ़ायदा नहीं होता। जैसे सिम्बायोटिक रिलेशन होता है, सिम्बायोटिक रिलेशन में क्या होता है, दोनों को फ़ायदा होता है, दोनों को फ़ायदा होता है, लेकिन जो कॉमेंसलिज्म होता है इसमें सिर्फ एक का ही फ़ायदा होता है। ओके, तो जो वेल होता है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म ब्यूनेकल्स होता है, इनके बीच में कैसा होता है, कॉमेंसलिज्म रिलेशन होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एक ओम के नियम पे न्यूमेरिकल आर का था। ओके, नेक्स्ट देखिए कि पीमो क्या है, पी I am O, पीमो क्या है। देखिए पीमो एक इनिशिएटिव है, देखिए जो आई I T Madras ने शुरू किया। इन्होंने क्या किया है, एक ई बाइक बनाया है, ई बाइक इलेक्ट्रिकल बाइक बनाया है, टू व्हीलर। ओके, तो ये है एक ई बाइक। पीमो क्या है, एक ई बाइक है। इसकी कॉस्ट कितनी है, तीस हज़ार। ओके, इतनी है। और ये क्या है, ई बाइक है, यानी कि इको फ्रेंडली है। ओके, और बनाया किसके द्वारा गया है, आई I T Madras के द्वारा। ओके, अब देखिए फ़र्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन खत्म हो गए, अब सेकंड शिफ्ट के देखते हैं। सेकंड शिफ्ट में क्या क्या पूछा गया था। सेकंड शिफ्ट का देखिए ब्लू पेट्रोल यानी कि नीला तोता का रासायनिक नाम क्या होता है, केमिकल नेम क्या होता है ब्लू पेट्रोल का, तो कॉपर सल्फेट होता है, यानी कि C U S O four dot five S two O, five S two, okay, C U S O four dot five S two O, copper sulphate. Next question है कि ब्लू कार्बन किससे संबंधित है। ब्लू कार्बन देखिए, जो ब्लू कार्बन किससे संबंधित है, ओशन से। ओके, ब्लू कार्बन किससे संबंधित है, ओशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोयना डैम, कोयना डैम कहाँ पर है, तो महाराष्ट्र में है Koyna dam. Okay, next question है कि N A H C O three किसका सूत्र है। N A H C O three यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट, ये किसका होता है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि खाने का सोडा। ओके, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, तो क्योटो प्रोटोकॉल किससे, ग्रीन हाउस से संबंधित है। पिछली वीडियो में मैंने आपको गलत बता दिया था। एक्चुअली हुआ क्या था कि लिखा हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल, लेकिन लेकिन मेरे माइंड में चल रहा था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इसलिए मैंने आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से रिलेटेड सब कुछ बता दिया था। तो देखिए क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, ग्रीन हाउस गैस से। और ये आया कब था, तो 1997 में, 1997 में आया था, ग्रीन हाउस गैस से संबंधित है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो आया था 1987 में, ये किससे संबंधित है, तो ये ओजोन लेयर डिप्लीशन से संबंधित है, ओजोन लेयर से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि एस्केरिस ल्यूब्रिकोइडिस, ठीक है, जो कि हमारे पेट में पाया जा, जाता है, ये क्या है, मतलब इसमें पूछा गया था कि रिलेशन किस टाइप का रिलेशन रखता है ह्यूमन के साथ। तो देखिए ये क्या है, एक पैरासाइट है। ओके, ये क्या है, एक पैरासाइट होता है। ओके, ये सिम्बायोटिक रिलेशन नहीं होता, हमें कुछ फ़ायदा नहीं होता है, ये है एक, एक प्रकार का पैरासाइट होता है, यानी कि ये एक परजीवी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कपास की खेती किस मिट्टी में होती है, तो काली मिट्टी में होती है। केपलर का थर्ड लॉ, केपलर का थर्ड लॉ पूछा गया था, तो केपलर का थर्ड लॉ क्या होता है, T square is directly proportional to A cube. जहाँ पे, जहाँ पे टी क्या होता है, देखिए टी क्या होता है, orbital period of the planet. Orbital period हो, कितना पीरियड है उसका, एक जो ऑर्बिट को पूरा करने में कितना समय लग रहा है वो होता है टी, और ए क्या होता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की वायुमंडल में, हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, तो नाइट्रोजन कितना होता है 78% और ऑक्सीजन कितना होता है 21%। ओके, इजी क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्द्र भूमि, आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड से संबंधित कौन सा सम्मेलन हुआ था, तो रामसर सम्मेलन हुआ था ईरान में, और कब हुआ था, दो फैब, दो फैब नाइनटीन सेवेंटी वन को। ओके, नाइनटीन सेवेंटी वन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूरॉन में बल्ब जैसी संरचना को क्या कहते हैं। न्यूरॉन है, न्यूरॉन में बल्ब जैसी यानी कि इस प्रकार का एक संरचना होता है, और ये कहाँ पे होता है, जो न्यूरॉन है, न्यूरॉन का स्ट्रक्चर आप देखोगे तो लास्ट में जो एक्सॉन का एंड होता है उसकी संरचना इस प्रकार की होती है बल्ब जैसी। तो जो एक्सॉन एंड होता है या फिर एक्सॉन टर्मिनल होता है उस, उसी की संरचना होती है बल्ब जैसी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोशिका की खोज किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने की थी, कब की थी, सोलह सौ पैंसठ में की थी। ओके, ओके, ये तो हो गया आपके 24 जुलाई के फ़र्स्ट और सेकंड शिफ्ट के। अब 23 जुलाई के कुछ क्वेश्चन बच रखे थे, उनको भी देख लेते हैं। 23 जुलाई के कुछ क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखिए कि एग्जाम्पल ऑफ टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स के एग्जाम्पल क्या है? चार ऑप्शन थे, साइकस था, पाइनस था और फर्न था, इस टाइप का था। तो फर्न है जो टेरिडोफाइट्स होता है, साइकस जो पाइनस है, ये सब क्या हो गया? जिम्नोस्पर्म हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जी ए पी यानी कि गैप, गैप यानी कि गंगा एक्शन प्लान, ये कब आया था? तो 1985 में आया था। ओके, नेक्स्ट देखिए, ओजोन किसका एलोट्रॉप है? ओजोन यानी ओ थ्री, ये किसका हो सकता है? ऑक्सीजन का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि मोनोएटॉमिक कौन है? देखिए मोनोएटॉमिक, डायटोमिक ये सब आपको पता है। मोनोएटॉमिक यानी कि सिंगल में जो रहते हैं, सिंगल रहते हैं, जैसे कि आर्गन हो गया, जितने भी इनर्ट गैस होते हैं सब सिंगल रहते हैं। और जैसे ओ टू हो गया, ओ टू ये क्या हो गया, इसमें दो, दो अणु हैं, इसमें दो मॉलिक्यूल्स है, तो ये क्या हो गया, डायटोमिक हो गया। इसी प्रकार से इनकी एटोमिसिटी होती है। तो मोनोएटॉमिक्स कौन होते हैं? जितने भी इनर्ट गैस होते हैं, नोबेल गैस होते हैं, सब क्या है, मोनोएटॉमिक्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि लॉ ऑफ मोमेंटम न्यूटन के किस नियम से संबंधित है? तो न्यूटन का जो सेकंड लॉ है, सेकंड लॉ यही बोलते हैं ना कि जो मोमेंटम में जो चेंज हो रहा है उसकी रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी होगी, फोर्स पे, उस पर लगने वाले फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो मोमेंटम किससे है? न्यूटन के सेकंड लॉ से। ओके, अब फ़र्स्ट लॉ से क्या है, इनर्शिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which among the following is heaviest, सबसे भारी कौन है? तो पिछली वीडियो में मैंने ये भी आपको गलत बता दिया था, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। अगर इसमें देखें इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन का मास सबसे कम होता है। ओके, इलेक्ट्रॉन से भारी कौन होता है? प्रोटॉन, प्रोटॉन होता है इससे भारी, और प्रोटॉन से हल्का भारी कौन होता है? न्यूट्रॉन। तो सबसे भारी कौन हो गया इसमें? न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन सबसे भारी होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बायोकॉनकेव सेल स्ट्रक्चर किसका होता है? तो बायोकॉनकेव यानी कि दोनों तरफ से, दोनों तरफ से अंदर से धंसा हुआ होगा और किनारे से मोटा होगा। और ये किसका होता है? ये होता है आपका आरबीसी का। आरबीसी का जो संरचना होता है, आप अगर इमेज देखोगे थ्री डी इमेज ऐसे तो बन नहीं पाएगा, बीच से बिल्कुल गड्ढा बना होता है उसमें और किनारे से मोटा होता है, तो ये किसका होता है? आरबीसी का होता है। ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि हम एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को जलाते हैं तो, तो काले धुएं के साथ यानी ब्लैक स्मोक के साथ किस प्रकार की लौ उत्पन्न होगी, किस कलर की? तो येलो कलर की होगी। ये बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है बिल्कुल। ओके, तो जब भी हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को जलाएंगे तो ब्लैक स्मोक के साथ येलो फ्लेम निकलेगा। ओके, और सैचुरेटेड को जलाएंगे तो कैसा निकलता है फ्लेम? ब्लू फ्लेम निकलता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is a gross primary production. Gross primary production क्या होता है? तो देखिए the amount of carbon fixing during photosynthesis by all producer in the ecosystem. एक इकोसिस्टम में जितने भी प्रोड्यूसर हैं, जितने भी उत्पादक हैं, उनके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान जितना भी, जितना अमाउंट भी कार्बन फिक्स हो रहा है, फिक्सेसिंग हो रहा है, उनका संश्लेषण हो रहा है, उसी को क्या बोलते हैं? ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्शन बोला जाता है। ओके ओके गाइस, तो इतने ही क्वेश्चन थे मेरे पास। और इसके अलावा यदि आपको और क्वेश्चन पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको अगली वीडियो में ऐड कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।